गोंद का इस्तेमाल किये वगेर इस कागस की थेली को बना सकते हैं इसके लिए आप A4 साइस का कागस ले और इसे पहले डबल तेह करके फिर नीचे से पहले एक मरतबा फिर दूसरी मरतबा तेह करें इसी तरह से लंबे सिरे को भी पहले एक मरतबा तेह करें फिर दूसरी मरतबा तेह करें फिर एक रंगीन कलम लेकर तिर्ची लकीरे बनाएं और इन तिर्ची लकीरों को कैची से एक एक करके काटें अब ये खड़े हिस्से वाली लकीरों को भी काट ले अब जो कटे वाले हिस्से हैं उन्हें एक तरह से एक छोड़कर एक को मुखालिब सिम्त तै करते जाएं इस तरह एक छोड़कर एक उपर नीचे तै करते जाएं आप इसे करीब से देख सकते हैं इस तरह तै करने से इसके को दोनों सीरों बंद हो जाएंगे इस में गूंद की जरूरत नहीं है इस ठेली में आप तमाम चीज़े रख सकते होगे इस में से तमाम चीज़े अंदर ही रहेगी ये थेली बनाने के लिए पुराना जेरोक्स कागस का इस्तिवान हो सकता है